हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज पुनः ट्वेंटी क्वेश्चन लेकर आ चुके हैं प्यारे भाइयों, जिसमें आपको ऑनलाइन फैक्ट से चार विकल्प रहेंगे, चार ऑप्शन रहेंगे, जिसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसके पहले भी जो प्रीवियस वीडियो है वो प्लेलिस्ट में आपको क्रम से मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट एक बार विजिट कर लो, हर दिन ट्वेंटी gkquestion आप तैयार करते चलें, हर Competitive Exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन प्यारे भाइयों, ऊर्ध्वपातन पदार्थ है, बताना है कपूर, नेप्थलीन, अमोनियम क्लोराइड है ना, या उपयुक्त सभी। ठीक है, अमोनियम क्लोराइड का दूसरा नाम होता है एन एच फोर नौसादर जिसे बोला जाता है। तो ऑप्शन बताना है इसमें से कौन सा करेक्ट होगा। तो ऊर्ध्वपातन की क्रिया क्या कहलाती है प्यारे भाइयों? जैसे कोई ठोस है वो बिना द्रव में बदले सीधे बाष्प में बदल जाती है, वह क्रिया ऊर्ध्वपातन कहलाती है। तो यहाँ पर option number D is the correct answer. कौन सा ऑप्शन भैया? Option number D correct answer होगा। यानी कपूर, नेप्थलीन और अमोनियम क्लोराइड तीनों ऊर्ध्वपातन की पदार्थ हैं, यानी ऊर्ध्वपातन की क्रिया को प्रदर्शित करते हैं। अर्थात इन्हें आप कपूर को खुला छोड़ दो तो धीरे धीरे करके वो बाष्पित हो जाता है। इसी प्रकार से नेप्थलीन और अमोनियम क्लोराइड भी बिना द्रव में बदले गैस में या बाष्प में बदल जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं प्यारे भाइयों, जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ ऊष्मा पाकर द्रव में परिणित होता है वह कहलाता है क्वथनांक, गलनांक, बाष्पन, इनमें से कोई नहीं। फिर से समझे, जिस ताप पर कोई ठोस ऊष्मा पाकर द्रव में बदल जाता है, मतलब ठोस को हम गर्म करेंगे, क्या करेंगे? गर्म करेंगे, तो किस में बदल जाए? द्रव में बदल जाए। तो वह ताप जिस ताप पर कोई पदार्थ या ठोस द्रव अवस्था में बदल जाता है वह ताप क्या कहलाता है प्यारे भाइयों? तो देखो, ठोस से द्रव में बदलना यानी गलाना। जैसे आपका लोहा है उसे हम लिक्विड में बदलेंगे तो उसको हाई टेम्परेचर देंगे तो वो कहलाता है गला, गलाना। और यही जो टेम्परेचर है प्यारे भाइयों कहलाता है गलनांक। तो option number B correct answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number B. ओके, चलिए अगला प्रश्न है आपके लिए क्वेश्चन नंबर तीन, जिस ताप पर कोई द्रव ऊष्मा पाकर बाष्प में बदलता है। अब देखो, अभी आपने पढ़ा ठोस से किसमें? द्रव में। अब हम कहते हैं द्रव किसमें बदल जाए? गैस में। तो कौन सा ताप? तो ठोस से द्रव में बदलने के लिए गलनांक कहलाया और द्रव को गैस में बदलने के लिए क्या कहलाएगा? तो वह ताप जिस ताप पर द्रव गैस अवस्था में बदलता है। तो चार ऑप्शन है, गलनांक, द्रवणांक, क्वथनांक, इनमें से कोई नहीं। बताना है कौन सा राइट आंसर हो जाएगा प्यारे भाइयों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वथनांक। ठीक है, यानी द्रव को गैस में बदल, द्रवणांक यानी द्रवित अवस्था में बदलने, यदि गैस को हम द्रवित अवस्था में बदलें तो द्रवणांक कहला जाएगा, ठोस को द्रव में बदल रहे हैं तो गलनांक कहला जाएगा। लेकिन क्वथनांक क्या है? द्रव को गैस अवस्था में बदलना क्वथनांक ताप कहलाता है। तो option number C is the correct answer. ठीक, चलिए अगला प्रश्न है आपके लिए, पानी कब उबलता है बताना है। चार ऑप्शन यहाँ पर देके रखा है। पहला ऑप्शन है जब इसका वाष्प दाब एक ग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर होता है। ऑप्शन नंबर बी, जब इसका वाष्प दाब पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर सी, जल का स्थितीय वाष्प दाब वातावरणीय वाष्प दाब के बराबर होता है। और ऑप्शन नंबर डी, जब पानी का तापक्रम 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। तो बताना है भाइयों कि पानी, क्वेश्चन क्या कहता है यहाँ पर, पानी कब उबलता है, कब उबलने लगता है। तो चार ऑप्शन है जिसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे भाइयों, यहाँ पर देखिए, जैसे आपके पास कोई जल रखा हुआ, थोड़ा सा मैं चर्चा करता हूँ यहाँ पर, देखिए थोड़ा सा बेसिक चीजें भी बताना जरूरी है। जल रखा हुआ उसे गर्म करेंगे तो ये जल कब बाष्पित अवस्था में होता है, जब ये उबलने लगता है। और कब उबलता है प्यारे भाइयों, तो जब इसका जो दाब है वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है, तभी ये क्या होता है, बाष्पित होने लगता है, ठीक है। और उसी टेम्परेचर पर, उसी टेम्परेचर पर उबलता है, ठीक है। जरूरी नहीं कि 100 डिग्री सेल्सियस पर ही उबले, ये तो एक माना कि 100 डिग्री सेल्सियस पर जल उबलने लगता है, लेकिन कभी-कभी उससे अधिक कम भी हो सकता है। वायुमंडलीय दाब के इसका दाब जब बराबर होगा तभी उबलने लगेगा और बाष्पित अवस्था में बदलने लगता है। इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्यारे भाइयों, जल का स्थिति वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है तब उबलने लगता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है आपके पास, अगला प्रश्न है भाई, किसी द्रव का बाष्पीकरण होने से उसका तापमान क्या होता है, बढ़ेगा, घटेगा, तेजी से बढ़ेगा, अपरिवर्तित रहेगा। चार ऑप्शन में आपको करेक्ट बताना भैया क्या होगा। तो अच्छा समझिएगा, जैसे बाष्पीकरण हो रहा है, बाष्पीकरण हो रहा है मतलब कोई द्रव गर्म है, तो बाष्पीकरण की क्रिया के फलस्वरूप जो ज्यादा गर्म है वो तो बाष्पित हो गया, तो धीरे धीरे नीचे के तापमान में क्या होगी, कमेगी, ठीक है, मतलब तापमान में कमी होगी। इसलिए यहां पर हम कह सकते हैं कि इसका तापमान क्या होगा, घटेगा, इसलिए option number B correct answer. Okay चलिए अगला प्रश्न है आपका, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, कारण क्या है? दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है, दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक बढ़ जाता है, दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक पहले घटता है फिर बढ़ता है, और दाब व गलनांक में कोई संबंध नहीं होता। तो आपको राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर सिक्स का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे भाइयों, राइट आंसर होगा आपका option number E, option number E, दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है। ओके चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, प्रेशर कुकर में भोजन कम समय में तैयार हो जाता है, क्यों? ऑप्शन में से बताना है। वो तो पता है कि प्रेशर कुकर में दाब अधिक हो जाता है, लेकिन ऑप्शन में क्या क्या देके रखा। देखिए यूपीपीएससी 2015 का क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है यहाँ पर। देखिए जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, जल का क्वथनांक घट जाता है, भोजन कम ऊष्मा लेता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। चार ऑप्शन में राइट आंसर बताना है। अच्छा, भोजन कम ऊष्मा तो लेगा नहीं भैया, ऊष्मा तो उसे उतनी ही आवश्यकता होगी जितना जितने ऊष्मा पर वो उबल सके।
तो ऊष्मा में कमी होगी नहीं, ठीक है, तो क्वथनांक क्या हो जाता है, यहाँ पर बढ़ जाता है। राइट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer, जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं प्यारे भाइयों, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से संरक्षित होता है। चार ऑप्शन है, संवेग संरक्षित होता है, ऊर्जा संरक्षित होता है, संवेग और ऊर्जा दोनों संरक्षित होता है, इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन है, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से क्या संरक्षित होता है, चार ऑप्शन है आपके पास। तो चलिए बताइए, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ऊर्जा संरक्षित होता है। ठीक है, क्या ऊर्जा संरक्षित होता है, तो आठवें का आंसर बी हो गया। अगला प्रश्न है आपके पास, रुद्धोष्म में परिवर्तन। ठीक है, रुद्धोष्म में परिवर्तन में क्या होता है भैया, ऊष्मा अपरिवर्तित रहता है, ताप अपरिवर्तित रहता है, ऊष्मा और ताप दोनों बदलते हैं, इनमें से कोई नहीं, बताना है आपको। तो रुद्धोष्म में क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई आपके पास पदार्थ है, इसके ऊपर मोटी कुचालक पदार्थ लगा दी जाए तो ना अंदर की ऊष्मा बाहर ना बाहर की ऊष्मा अंदर जाती है, तो ये जो प्रक्रम होता है वो रुद्धोष्म प्रक्रम कहलाता है। मतलब एक आपके पास जैसे थर्मास है, चाय अंदर केतली में भर दिया आपने, वो ठंडा नहीं होगा शाम तक, यानी बाहर का ना तो ऊष्मा अंदर और ना तो अंदर का ऊष्मा बाहर, तो ये प्रक्रम कहलाता है रुद्धोष्म प्रक्रम, यानी ताप अपरिवर्तित रहता है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, ताप अपरिवर्तित रहता है। ओके, चलिए, गर्म मौसम में पंखा चलाने से आराम महसूस होता है, क्यों? क्योंकि भैया आपके शरीर में पसीना होता है, और वो देखिए पसीना से ही लॉजिक है, कभी आप लोग प्रैक्टिकल देख लेना, कभी आप तेजी से काम करके आए होंगे और थोड़ा सा फैन का थोड़ा सा हवा लेंगे तो आपको ठंडा महसूस होता है, जबकि वो बाकी में ठंडा हवा देता नहीं है। इसका कारण क्या होता है, पहला नंबर पंखा ठंडी हवा देता है, कभी नहीं देता। ठीक है, हमारा पसीना तेजी से बाष्पीकृत होता है, हमारे शरीर से अधिक ऊष्मा विकिरित होता है, हवा का संवाहकता बढ़ जाती है। चार ऑप्शन है, राइट आंसर आपको बताना है। तो भैया मैंने बताया ना, पसीना जो है तेजी से बाष्पीकृत होता है, इसलिए हमको है ना थोड़ा सा हल्का ठंडा आभास होता है। चलिए अगला प्रश्न है, कमरे को ठंडा किया जा सकता है। चार ऑप्शन है, पहला नंबर पानी के बहने से, संपीड़ित गैस के छोड़ने से, है ना, और रसोई गैस से, और ठोस को पिघलाने से। चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। तो संपीड़ित गैस को छोड़ने से, ठीक है, ये होगा ऑप्शन नंबर बी। तो राइट आंसर क्लियर है, ऑप्शन नंबर बी संपीड़ित गैस, ये गैस है, ठीक है, केस नहीं है, गैस को छोड़ने से। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं प्यारे भाइयों, कोई पिंड ऊष्मा का सबसे अधिक अवशोषण करता है जब वह हो, क्या हो भैया? चलो चार ऑप्शन में बताना है कि पिंड कैसा होना चाहिए, काला खुरदुरा, काला, ठीक है, मसरड, अगला सफेद या खुरदुरा या कि सफेद या मिश्रण, चार ऑप्शन है प्यारे भाइयों, और ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। देखिए एसएससी 2011 में क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए इनमें से आपको चार ऑप्शन में सोचना है। तो हमको पता है प्यारे भाइयों, कोई भी पदार्थ जितना खुरदुरा होगा उतना ही ज्यादा अवशोषण होगा उसमें उष्मा। और देखते हैं कि आप ठंडी के दिनों में काले कोट का प्रयोग करते हैं, क्यों? क्योंकि उष्मा अवशोषित होता है, यानी काला और खुरदुरा होना चाहिए तो वो पिंड ज्यादा उष्मा अवशोषित करेगा। अगला प्रश्न देखते हैं प्यारे भाइयों, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? सिंपल है, बहुत ईजी है। ऑप्शन नंबर है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, सैंतीस Fahrenheit degree Fahrenheit, ninety eight point four degree Celsius, ninety eight point four degree Kelvin. चार ऑप्शन है जिसमें से राइट आंसर क्या होगा तो सबको पता होगा कौन सा है भैया, चलो बता देते हैं। ऑप्शन नंबर ए सैंतीस degree Celsius correct answer, okay, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर आपका ये थर्टीन था और ये फोर्टीन है। गर्मियों में सफेद कपड़े पहनना आरामदेह होता है, क्यों? सफेद कपड़ा आपको पता होना चाहिए। चार ऑप्शन पहले यहाँ पर समझ लें फिर आपको समझाते हैं। यह अपने ऊपर पड़ने वाली सभी उष्मा को परिवर्तित कर देते हैं, यह शरीर के से स्थानांतरित होने वाली सारी उष्मा को विकृत कर देती हैं, यह पसीना सोख लेते हैं, यह आंखों में शीतलता प्रदान करते हैं। तो अक्सर आप देखते होंगे प्यारे भाइयों कि स्कूल पे या कहीं भी जहां पर पढ़ने का रूम होता है सफेद कलर किया जाता है। क्यों? क्योंकि प्रकाश का परावर्तन होता है। जितना ज्यादा कमरा सफेद रहेगा उतना ही आप अट्रैक्शन आपका बढ़ेगा और आपको पढ़ने का मन करेगा, क्योंकि वहां पर प्रकाश का परावर्तन ज्यादा होता है। उसी प्रकार से गर्मी के दिन में हम सफेद कपड़ा पहनते हैं ताकि प्रकाश अवशोषित ना होकर के ज्यादा से ज्यादा परावर्तित होकर के वो चले जाए। यदि कपड़े हम काला पहन लेंगे तो वो उष्मा ज्यादा अवशोषित करेगा, जिससे हमको गर्म आभास होगा। आप अभी मतलब कोई भी स्वेटर या ऊनी कपड़ा पहनकर निकल जाएं, उष्मा ज्यादा अवशोषित करता है तो उसे आप पहन नहीं सकते। आप सफेद कपड़ा ही ज्यादा पहनना पसंद करते हैं क्योंकि प्रकाश का क्या करता है, परावर्तन करता है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा प्यारे भाइयों? राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, ये अपने ऊपर पड़ने वाली सभी ऊष्मा को परावर्तित कर देता है। ओके, चलिए, खाना पकाने के बर्तनों के नीचे बाहरी हिस्सा काला क्यों छोड़ा जाता है? काला, ठीक है, आप होटल पे जाएंगे और देख लेंगे भैया कढ़ाई को, तो कढ़ाई के नीचे मोटी परत बन जाती है, हमेशा साफ नहीं किया जाता, या कि नई कढ़ाई भी लेंगे तो भी नीचे नीचे वाला भाग काला करके रखा जाता है। इसका कारण यही होता है, काला जो होता है ऊष्मा का अच्छा अवशोषक होता है, ज-, ज-, कम समय में जल्दी गर्म हो जाता है क्योंकि ज्यादा ऊष्मा अवशोषित करता है। उसी की जगह यदि दूसरा पात्र लेंगे, यदि काला नहीं है थोड़ा सा लेट लगेगा, ऐसा नहीं कि गर्म नहीं होगा, होगा लेकिन थोड़ा ज्यादा समय लगता है। इसलिए काला करने का मेन कारण होता है हल्का ऊष्मा ज्यादा अवशोषित करता है, जिस कारण से जल्दी गर्म हो जाता है। तो चार ऑप्शन है, इसमें से राइट आंसर आपको बताना है। पहला ऑप्शन है उसे रोजाना साफ करना मुश्किल होता है, क्या कोई बर्तन नहीं साफ कर सकता? गलत। काली सतह ऊष्मा का सुचालक होता है, काली सतह ऊष्मा की कुचालक होती है, काली सतह ऊष्मा की अच्छा अवशोषक होती है। बताइए भैया कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो मैंने आपको बताया काली जो सतह होती है ज्यादा मात्रा में ऊष्मा अवशोषित करती है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, पसीना शरीर को ठंडा करता है, क्यों? चलो लॉजिक पुनः वही चीज आ गई, त्वचा पर पानी की मौजूदगी शीतलता देती है, बाष्पीकरण के लिए गुप्त ऊष्मा की आवश्यकता होती है, पानी की विशिष्ट ऊष्मा उच्च होती है, पानी ऊष्मा का हीन चालक है। चार ऑप्शन में आपको बताना है करेक्ट आंसर। ठीक, तो पहला आंसर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये बी नंबर बाष्पीकरण के लिए गुप्त ऊष्मा की आवश्यकता होती है। मैंने पहले भी एक क्वेश्चन आ चुका है, जैसा कि आपने देखा कि जैसे हम खेल के आ रहे हैं, कहीं धूप से आ रहे हैं, आपके शरीर में पसीना है, अचानक आप मान लीजिए फैन का हवा ले रहे हैं, पंखे का हवा ले रहे हैं, तो बाष्पित होने लगता है और यही बाष्पीकरण की क्रिया के कारण हमारा शरीर ठंडा अनुभव करता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया? वाह, चार ऑप्शन है, बिल्कुल सिंपल है। किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया? न्यूटन ने, गाल्टन ने, हर्ट्ज ने, फैराडे ने। इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? पांच सेकंड का वेट करता हूं, आप लोगों को बताना है। न्यूटन ने, गाल्टन ने, हर्ट्ज ने, फैराडे ने। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, गाल्टन ने। किसने? गाल्टन ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण को मापा जाता है किससे? ध्वनि प्रदूषण किससे मापा जाता है? ध्वनि को फान से, डेसी से, डेसीबल से, डेसिमल से। बताओ भैया, चार ऑप्शन है, पांच सेकंड का वेट करता हूं, चार आप लोग सोच सकें ताकि और इसका आंसर सही जवाब दे भी सकें, कमेंट बॉक्स में आप दे भी सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Decibel, option number C, option number C हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे भाइयों, ध्वनि तरंगे नहीं चल सकती, किस माध्यम में नहीं चल सकती? ठोस में, द्रव में, गैसीय माध्यम में, निर्वात में। ठीक है, तो ध्वनि को चलने के लिए भैया कोई ना कोई माध्यम चाहिए। तो ठोस भी एक क्या है? माध्यम है। द्रव भी क्या है? एक माध्यम है। गैस भी क्या है? माध्यम है। लेकिन जो निर्वात होता है मतलब किसी भी प्रकार का माध्यम नहीं है, तो निर्वात में ध्वनि तरंगे नहीं चल सकती, क्योंकि प्यारे भाइयों सूर्य में होने वाली घटनाएं हमें सुनाई नहीं देती है। ठीक है, इसी प्रकार चंद्रमा में होने वाली घटनाएं सुनाई नहीं देती है, क्योंकि पृथ्वी और चंद्रमा के बीच निर्वात यानी कोई माध्यम नहीं है, कुछ ना कुछ ईथर व्याप्त है लेकिन निर्वात माना जाता है, इस कारण से सुनाई नहीं देती। ठीक, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राइट आंसर। दचिगाम राष्ट्रीय उद्यान का में मुख्य रूप से पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं मुख्य रूप से? ऑप्शन नंबर ये है बाघ, कोबरा, तेंदुआ, हाथी। सबसे ज्यादा क्या पाए जाते हैं प्यारे भाई? चार ऑप्शन में। अब ये मत सोच लेना कि बाघ ही होगा, हाईलाइट है। चार ऑप्शन है बाघ, कोबरा, तेंदुआ, हाथी। तो दचिगाम राष्ट्रीय उद्यान में प्यारे भाइयों तेंदुआ सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। Option number C correct answer हो जाएगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? बहुत ही सिंपल है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, तो चार ऑप्शन कौन कौन से? देखो भैया असम, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, इसमें से कोई नहीं। देखो भैया कौन सा होगा, तो इसमें से कोई नहीं, इसका राइट आंसर है उत्तराखंड। क्या? उत्तराखंड, याद भी रखो आप लोग, उत्तराखंड। ठीक है, और कल एक क्वेश्चन हमने किया था कि आमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है, कई बच्चों ने अच्छे से आंसर दिया था, एच सी एल बिल्कुल राइट आंसर था। और आज का एक क्वेश्चन है आपके लिए प्यारे भाइयों कि मनुष्य के मस्तिष्क में कितनी हड्डियां पाई जाती है? मनुष्य के मस्तिष्क में कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? चार ऑप्शन भी है, छः, सात, आठ और चौदह, ये आपको ऑप्शन दे के रखा है। इसमें से राइट आंसर जो भी होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, ठीक है। आपके कमेंट को पढ़ा जाता है कि कौन अच्छा कमेंट कर रहा है प्यारे भाइयों। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें और प्रीवियस वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलें। हर दिन शाम सात बजे वीडियो अपलोड होता है तो इसको जरूर देखें, सभी के लिए कंपलसरी है और काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।